जय हिंद दोस्तों, कैसे हैं आप सभी लोग। मैं हूं आप सभी लोगों का दोस्त संचित। और दोस्तों, जिस इवेंट का सभी लोगों को बेसब्री से इंतज़ार था वो इवेंट हमारे सामने आ गया है। जैक्सन होल का इवेंट, जहां पे यूएस फेड चीफ जो है जेरोम पॉवेल साहब, उन्होंने बयान दिया है और उस बयान के बाद हम लोग देख रहे हैं त्राहिमाम हमें ग्लोबल मार्केट्स में मचते हुए दिखाई दे रहा है। क्या उन्होंने बोला, किस तरीके से अब हम ये जो बड़ा गैप डाउन हमें मंडे के सेशन में अब देखने को मिल रहा है। और जब मैंने वीडियो में टाइटल जो है वो डाला था, थंबनेल के ऊपर लिखा था कि there would be a bear attack after जो फेड चीफ का बयान होगा उसके बाद, तो बहुत सारे लोगों ने कमेंट किया था निफ्टी 300 पॉइंट ऊपर जाएगा, संचित भाई तुम्हें कुछ नहीं पता, अब हर कोई एनालिस्ट बन गया है। तो इस तरह के कमेंट सुनने पड़े थे, बट आपने देख लिया। इस वक्त अगर आप स्क्रीन पे देख रहे हैं, डाउ डाउ फ्यूचर्स 1100 पॉइंट नीचे बंद हुआ है, डाउ जोन्स, नैसडैक लगभग 600 पॉइंट नीचे बंद हुआ है और एस एन पी 500 लगभग 150 पॉइंट नीचे बंद हुआ है। लगभग साढ़े तीन से साढ़े चार परसेंट का फॉल हमें अमेरिकन मार्केट्स में देखने को मिला है एक दिन के अंदर। एस जी एक्स निफ्टी इस वक्त आपको लग रहा होगा कि सिर्फ 60-70 पॉइंट ही डाउन है, बट असल में इस वक्त ये लगभग 220 पॉइंट के आसपास डाउन है। प्रीमियम कम होगा तो 200 से 250 पॉइंट का मिनिमम गैप डाउन हमें मंडे के सेशन में देखने को मिलेगा। तो अब इस गैप डाउन को किस तरीके से प्ले करना है, किस तरीके से सिचुएशन को प्ले करना है और ये क्यों हुआ, सबसे पहले ये रीज़न हम समझने की कोशिश करेंगे इस वीडियो के अंदर। तो वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो भाई सब्सक्राइब कर देना, बेल आइकन को दबा देना और इस वीडियो का लाइक हम रखते हैं लगभग 5000 लाइक्स, जो कि आप पूरा कर ही देंगे। तो चलिए अब ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं। देखिए, सबसे पहली चीज़ जो जेरोम पॉवेल साहब ने बोली जो मार्केट को पसंद नहीं आई, सबसे पहली चीज़ जो उनकी स्टेटमेंट में निकल के आया, जो उन्होंने क्लियरली बोला कि देयर वुड बी पेन। उन्होंने सीधा बोला भाई इकोनॉमी में पेन होगा और वो पेन जो है वो बेयर करने के लिए मैं तैयार हूँ, इकोनॉमिक पेन को बेयर करने के लिए मैं तैयार हूँ, क्योंकि मेरा इस वक्त जो मेन काम है वो है इन्फ्लेशन को कम करना। ठीक है, उन्होंने सीधा ये बोला that they won't stop and can not stop hiking interest rates until inflation moves a lot lower, जो कि उनका टारगेट है 2 से 3% का। तो ये चीज़ जो है उन्होंने क्लियरली बोली, पहली चीज़। दूसरी चीज़ उन्होंने क्या बोली जो मार्केट को आ, आ, पसंद नहीं आई। देखिए अभी तक क्या बात चल रही थी ना, मैं आपको दिखाता हूँ। अगर डाउ जोन्स में का भी चार्ट हम लगाते हैं यहाँ पे डेली टाइम फ्रेम पे, वर्ल्ड मार्केट्स में मैं डाउ जोन्स का चार्ट अगर आपके सामने लाता हूँ, ये जो बिग फॉल हुआ है, इसके अलावा अगर आप ये जो रैली देख रहे हैं, जुलाई में जो रैली आई थी, ये रैली किस वजह से आई थी? जुलाई में जब इन्फ्लेशन नंबर कम आया था, उसके बाद ये चर्चा चलने लगी थी कि फेड सिर्फ जो है 50 बेसिस पॉइंट का एक हाइक करेगा, उसके बाद धीरे धीरे रेट की स्पीड कम हो जाएगी, पहली चीज़। दूसरी चीज़ जिस वजह से ये रैली आई थी, उस रैली का मतलब था कि जो US Fed है वो 2023 के मिड से इंटरेस्ट रेट को दोबारा कट करना स्टार्ट कर देगा, इस वजह से रैली आई थी। तो मार्केट क्या कर रहा था, उस रेट कट को प्राइस्ड इन पहले से करने की कोशिश कर रहा था, ठीक है। बट अब क्या हुआ है ना कि जो जेरोम पॉवेल साहब ने स्पीच दी है उसमें 2023 में जो जुलाई में जो बात चल रही थी रेट कट वापस, जैसे अभी रेट जो है वो बढ़ रहे हैं, फिर रेट कट वापस का जो साइकिल शुरू होगा 2023 का, वो साइकिल की उन्होंने बात ही नहीं करी। उन्होंने बोला अभी बहुत प्रीमेच्योर होगा जो है रेट कट के बारे में सोचना भी या इस चीज़ के बारे में बोलना भी। तो ये बयान मार्केट को बिल्कुल भी पसंद नहीं आया और ये जो तीन बयान थे इसकी वजह से I think मैंने बहुत सारी स्पीचेस जेरोम पॉवेल साहब की सुनी है। आ, वो हमेशा उस टाइप के फेड चेयरमैन बोले जाते हैं जो हमेशा चीज़ों को शुगर कोट करते हैं। बट आज जो उनकी स्पीच थी, मतलब कल शाम को जो उनकी स्पीच थी, वो बिल्कुल ब्लंट थी और बहुत हॉकिश स्पीच अगर आप देखें किसी भी नज़रिए से तो वो उस तरीके की स्पीच हमें जेरोम पॉवेल साहब की तरफ से आ, देखने को मिली है। तो इस वजह से मार्केट में एक दिक्कत का सिनेरियो अभी के लिए हमारे लिए बन के आ रहा है अगर हम देखते हैं तो, क्योंकि इस वक्त अगर आप देखें ग्लोबल मार्केट्स में पैनिक है, यूरोपियन मार्केट्स लगभग 2 से 3% के आसपास डाउन थे, डॉलर इंडेक्स 108.8 के आसपास आ गया है, वो एक बड़ा नेगेटिव है, क्रूड 100 के ऊपर अभी भी टिका हुआ है, वो एक बड़ा नेगेटिव है। तो ये सारी चीज़ें अब दिक्कत देंगी मंडे को। तो मंडे को अब हम किस तरीके से स्ट्रेटेजाइज कर सकते हैं, प्लान कर सकते हैं और आप किस तरीके से इस तरीके के गैप डाउन्स को प्ले कर सकते थे, वो आपको प्राइस ने बताया और वो मैं आपको दिखाता हूँ। देखिए सबसे पहले हम निफ्टी के चार्ट पे चलेंगे। डेली चार्ट पे कुछ इंपॉर्टेंट लेवल्स है, वो हम बाद में बात करेंगे। 5 मिनट चार्ट पे आते हैं, ठीक है। फ्राइडे के सेशन में एक चीज़, बहुत लोग बोलते हैं कि आप प्राइस एक्शन के थ्रू जो है वो ट्रेड नहीं कर सकते, आपको 50 इंडिकेटर चाहिए, आप सिंप्लीफाई करते हो संचित भाई चीज़ों को। मैं सिंप्लीफाई रखने की इसीलिए कोशिश करता हूँ जिससे ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को चीज़ें समझ आएँ। 50 इंडिकेटर लगा के मैं भी आपको 50 तरीके से दिखा सकता हूँ कि हाँ भाई इस इंडिकेटर ने ऐसा बोला, फिर ये हुआ, वो हुआ, ये हुआ, और आप लोग बोलोगे वाह यार क्या चीज़ हुई, मतलब क्या बताया संचित भाई ने। बट उसका क्या रिजल्ट मिलेगा क्या आप लोगों को, क्या वो चीज़ आपके माइंड में जाएगी, क्या वो चीज़ आप समझ पाएंगे? नहीं।
तो इंपॉर्टेंट क्या है, हम लोग प्राइस एक्शन को समझे। और फाइव मिनट चार्ट में हमेशा अगर आपने देखा, जो भी हाई लगाया मार्केट ने, अटेम्प्ट किया हाई लगाने का, वो प्रीवियस हाई से जो है वो नीचे नीचे ही बनाता गया। पूरे दिन कभी भी हाई नहीं मार्केट काट पाया, बट लोज हमेशा बार बार जो है वो काटने का अटेम्प्ट हुआ। तो प्राइस एक्शन मेरे को क्लियरली बता रहा था कि हम लोग नीचे जा रहे हैं। टेलीग्राम ग्रुप जिन लोगों ने भी ज्वाइन नहीं किया है उनको मैं डेफिनेटली बोलूँगा वो ज़रूर टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन करें। Mr.Scalper ऑफिशियल का नाइन्टी थाउजेंड से ज़्यादा मेंबर्स हमारे ऑलरेडी हैं। और यहाँ पे मैंने आप लोगों को क्लियर कट बोला था कि निफ्टी के लिए सत्रह सात सौ पच्चीस इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस है, और मैंने पुट भी बाय करवाई थी लोगों को सत्रह हज़ार चार सौ की, और अब मंडे को जो गैप डाउन होगा उसमें बहुत तगड़ा प्रॉफिट पुट्स में हमें देखने को मिलेगा, and we are carrying these puts. तो ये चीज़ें हैं जो आपको समझनी होंगी, प्राइस एक्शन आपको ऑलरेडी बता देता है, ठीक है। तो अब ये सारी चीज़ें तो हो गई मंडे के लिए। अब क्या हम लोगों को तैयारी करनी है, दो सौ पॉइंट का संचित भाई गैप अप हो रहा है ये बताओ, गैप डाउन हो रहा है ये बताओ। तो देखो निफ्टी के डेली चार्ट पे आते हैं, कुछ प्राइस एक्शन के पॉइंट सम, समझाने की कोशिश करूंगा, समझिएगा। अभी हम लोगों ने क्या किया है ना, हम लोग लास्ट वीक एक रेंज में है, सत्रह हज़ार सात सौ पच्चीस ऑन द अपसाइड, सत्रह हज़ार तीन सौ पचास ऑन द डाउन साइड. पिछले पाँच दिन हम लोग इसी रेंज में टाइम पास किया है, ठीक है। कुछ ज़्यादा बड़ा मूव मिला नहीं एक दो दिन को छोड़ के। तो अभी हम लोग जो है वो गैप डाउन होने वाले हैं। अगर सौ पॉइंट का प्रीमियम इसमें से हम निकाल देते हैं, दैट वुड बी अराउंड, अगर मंडे को सिचुएशन चेंज नहीं होती है, डाउ डाउ फ्यूचर सौ दो सौ तीन सौ पॉइंट ऊपर नहीं हो जाते हैं, तो हम लोग लगभग सत्रह हज़ार तीन सौ पचास के आसपास और चार सौ के आसपास गैप डाउन होंगे। और ये क्या जोन है, ये है डिमांड जोन, एक स्ट्रॉन्ग डिमांड जोन, ठीक है। इसको मैं ग्रीन मार्क कर देता हूं। तो एक स्ट्रॉन्ग डिमांड जोन मार्केट में है ये वाली। डिमांड जोन का क्या मतलब है, ऊपर से सेलिंग प्रेशर आता है बट इस एरिया पे लंबी लंबी विक्स बनी हुई है। इसका मतलब क्या है, यहाँ पे कोई स्ट्रॉन्ग बायर है। तो जो भी लॉन्ग्स हैं मंडे को मार्केट में गैप डाउन में जो चाहते हैं कि मैं बताऊं होल्ड करना नहीं करना, अगर सत्रह हज़ार तीन सौ का लेवल, सेवनटीन थ्री हंड्रेड का लेवल, ये वाला लेवल मैं exact to be precise mark कर देता हूँ, इसके नीचे अगर फिफ्टीन मिनट की एक भी कैंडल क्लोज अपने को मिलती है, then we are out of longs और आप शॉर्ट कर सकते हैं गैप डाउन के बावजूद भी। जी हाँ, गैप डाउन के बावजूद भी सत्रह तीन सौ के नीचे आप शॉर्ट कर सकते हैं, सत्रह तीन सौ के एसएल लगा के, और उसके बाद जो है आप लोग डाउन डाउन मूव को राइड कर सकते हैं मंडे के सेशन में भी। ये मेरा सजेशन होगा, क्योंकि रेंज थी हमारे पास चार सौ पॉइंट की, ये रेंज टूटेगी तो I would not be surprised हमें नेक्स्ट वीक में एटलीस्ट यहाँ तक के लेवल्स, कौन सी जगह होगी ये 16,950 तक की जगह बहुत आराम से देखने को मिल जाएगी। I would not be surprised, बहुत आराम से और बहुत जल्द ये लेवल्स टेस्ट होते हुए हमें ऑन द डाउन साइड में दिखाई दे सकते हैं। ठीक है, तो ये पिक्चर है अभी के लिए। तो किस तरीके से गैप डाउन को आपको प्ले करना है वो देखना इंपॉर्टेंट होगा। बाकी bank nifty के क्या लेवल्स होंगे वो हम ओपनिंग पे डिसाइड करेंगे, क्योंकि उसकी ओपनिंग अभी कोई फिक्स नहीं है। तो उसके लिए बोल रहा हूँ टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लेना। बाद में फिर कहोगे संचित भाई डाउ फ्यूचर्स ऊपर हो गया, क्या करें आप, क्या शॉर्ट करें, ये करें वो करें। सारे सवालों के जवाब मैं आपको मंडे सुबह जो सिचुएशन होगी मार्केट की उस हिसाब से टेलीग्राम पे अपडेट कर दूंगा। तो thank you so much for watching guys. जय हिंद, वंदे मातरम।